हेलो एवरीवन, यार इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे होंगे AKTU की जो गवर्नमेंट की टॉप फाइव कॉलेजेस हैं उनके बारे में और उनका एडमिशन प्रोसेस के बारे में। तो चलिए यार बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है यार, अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलेगी मेरे भाई सबसे पहले। तो मेरे भाई यहाँ पर मैं सबसे पहली कॉलेज की बात करूँ तो वो आपकी है institute of engineering and technology Lucknow. ठीक है, आपने इसका नाम सुना होगा शायद IET के नाम से। ठीक है, ये लखनऊ में है और इसकी इस्टेब्लिश्ड हुई थी 1984 में और इसकी जो फ़ीस है वो है eighty nine thousand seven hundred seventy five रुपये और ये पर ईयर फ़ीस है इस बीटेक की और one of the best college है AKTU की और लखनऊ के अंदर है। मैंने पहले नंबर पर इसीलिए रखी है, सबसे अच्छा प्लेसमेंट जाता है। उसके बाद है आपकी दूसरी college Madan Mohan Malviya university of technology Gorakhpur. ये 1962 में बनी थी और इसकी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये की समथिंग फ़ीस है। तो ये भी अच्छी कॉलेज है। दूसरी कॉलेज, थर्ड कॉलेज है हमारी Kamla Nehru institute of technology Sultanpur और भाई ये 1976 में बनी थी और इसकी फ़ीस 67,000 के समथिंग है। उसके बाद फोर्थ नंबर पे हमारी Bundelkhand institute of engineering and technology Jhansi में है, जो कि 1989 में इस्टेब्लिश्ड हुई थी और 61,000 के समथिंग इसकी पर ईयर के हिसाब से आप फ़ीस देख सकते हो। ये पर सेमेस्टर के हिसाब से नहीं है, पर ईयर के हिसाब से फ़ीस है। और अगर मैं इस वीडियो की जो हम लास्ट फिफ्थ नंबर पर मैंने रखी है वो है doctor Ambedkar institute of technology for handicapped Kanpur 1997 और इकहत्तर हज़ार फ़ीस है। देखो मैंने इनके प्रीवियस ईयर के प्लेसमेंट के बेसिस पे ये कॉलेज की रैंकिंग रखी है। ज़रूरी नहीं है कि ऐसा भी हो सकता है, मतलब कि आपकी जब आपका प्लेसमेंट हो कि इस बंदे का थोड़ा ज़्यादा प्लेसमेंट चला जाए, आपकी कॉलेज का जो थर्ड सेकंड नंबर पे या फर्स्ट नंबर पर उसका कम प्लेसमेंट जाए, तो फ्लैक्चुएट हो सकता है, लेकिन इतना फ्लैक्चुएट नहीं करेगा कि बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आ जाए। तो ये बात मैं पहले क्लियर कर रहा हूँ। तो चलिए भाई अब इसका एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें इन कॉलेज में एडमिशन आपको कैसे मिलेगा। तो भाई अगर मैं यहाँ पर एडमिशन प्रोसेस की बात करूँ कि एडमिशन प्रोसेस क्या होता है AKTU की गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने का, तो देखिए सबसे पहले तो आपका जेई मेंस एग्ज़ाम होता है। जेई मेंस में अगर आप IIT के लिए जे जो जेई मेंस होता है अगर वो एग्ज़ाम देते हैं और आपकी रैंक है 55,000 से लेकर 4 लाख के बीच में, तो आपको AKTU की ये जो टॉप फाइव गवर्नमेंट कॉलेज मैंने बताई हैं इनमें किसी में एक में एडमिशन देखने को मिल जाएगा। साथ में एक मैनेजमेंट कोटा बेसिस भी होता है, डायरेक्ट एडमिशन। ठीक है, इसके लिए यार बहुत फीस वगैरह जाती है, तो इसके लिए तो शायद आप ना ही जाओ तो बेटर है। मेरिट बेस्ड भी होता है, ट्वेल्थ बेस्ड। ठीक है, ट्वेल्थ में आपकी कितनी परसेंटेज अच्छी खासी है तो उसके बेसिस पे भी आपको इन कॉलेजेस में एडमिशन मिल जाता है। साथ में इस बार एक CUT set exam हुआ है, उसके थ्रू भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में।